हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं एक्सरसाइज 1.2 जो कि रियल नंबर का ये चैप्टर है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन हम लोग को बोलता है कि express each number as a product of its prime factors. बड़ा आसान है, आप इसको कर सकते हो। कैसे? तो 140 का आपने क्या कर लिया, फैक्टर्स निकालना स्टार्ट कर लिया। तो 2 से कितना आता है 70, फिर 2 से कितना आता है 35। अब तो 2 से होता नहीं, 3 से भी नहीं होता है, 4 से भी नहीं होता है। अब 5 से स्टार्ट कीजिए तो कितना आता है 7, और 7 को फिर 1 से, 1 आने के बाद आपको स्टॉप कर लेना है। सो यहाँ पे आता है 140 is equal to two into two into five into seven, complete. अगली बार आपको बोलता है कि 170, 156 का फैक्टर निकालिए, तो 2 से करते हैं, 2 से कितना आ जाएगा 7 2 जा 14 और यहाँ पे 8। फिर 2 से अगर करेंगे आप डिवाइड तो यहाँ पे आ जाएगा 39। फिर 3 से अगर करेंगे आप तो यहाँ पे आ जाएगा 13 और यहाँ पे फिर 13 का 1 से। तो आप इसको लिख सकते हो 156 is equal to two into two into three into thirteen. इस तरीके से आप क्या करेंगे, सारे के सारे यहाँ पे सॉल्व कर लेंगे। कुछ नंबर्स जो हैं बड़े हैं, बड़े हैं तो उनके ज़्यादा फैक्टर्स आएंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन मैं यहाँ पे मानता हूं कि हमने कंप्लीट कर लिया। अब देखते हैं question number 2। Question number 2 हम लोग को बोलता है कि find the LCM and HCF of the following pair of integer and verify LCM into HCF is, is the product of two numbers. तो चलिए पहले हम लोग देखते हैं कि 26 का फैक्टर निकाल लेते हैं और फैक्टर निकालने के बाद देखते हैं कि क्या करना है हम लोग को। तो 2 से करने के बाद यहाँ पे आता है 13, 13 से करने के बाद आता है 1। तो आपने लिख दिया 26 is equal to two into thirteen. Similarly आपने 91 के लिए भी आपने किया, 91 को आप कैसे लिखोगे, 7 से करते हैं, 7 1 जा 7, 7 3 जा 21 और 13 से फिर आ जाएगा 1। तो आप लिखते हो 91 इज इक्वल टू क्या, तो आपने लिखा है 7 इंटू थर्टीन। अब यहाँ पे जो कॉमन है ना उसको आप क्या बोलते हो कि this is L, this is H C F. H C F कितना आ गया 13। सिमिलरली आपने एलसीएम के लिए क्या लिखा है कि 13 जो कॉमन आ गया उसको आप एक बार लिख दो और जो छूट गया उसको भी आप यहाँ पे लिख देते हो। एचसीएफ में क्या करते हैं हम, खाली कॉमन वाली बात लिखते हैं और यहां पे क्या करते हैं, कॉमन इंटू अनकॉमन वाली बात लिख देते हो। तो मैंने यहाँ पे हिंट के लिए ना आपको याद रखने के लिए आपको ये बता भी दिया। अब एलसीएम मिल गया, एचसीएफ मिल गया। अब हम लोग को क्या करना था, वेरीफाई करना था। तो ये रहा हमारा वेरिफिकेशन वाली बात कि एचसीएफ इंटू एलसीएम कितना आता है। तो बोलता है कि product of the two numbers मतलब ए इंटू बी। एचसीएफ कितना आ गया 13, एलसीएम कितना आ गया 13 इंटू टू इंटू सेवन और ये था हमारा 26 इंटू नाइन्टी वन। देखो यहाँ पे भी आ जाएगा 13 टू जा 26 मैं लिख देता हूँ और थर्टीन सेवन जा आता है ninety one, so twenty six into ninety one यहाँ पे आपके मिल गए। और ये पार्ट यहाँ पे क्या हो गया, वेरीफाई भी हो गया। आपको पूरा का पूरा मल्टीप्लीकेशन नहीं करना है, है ना, आपसे वो मल्टीप्लीकेशन टेस्ट यहाँ पे नहीं हो रहा है। आपको बस बताना है कि LCM is equal to HCF होता है, जो कि हमने यहाँ पे बता दिया। एक क्वेश्चन और कर लेते हैं, लाइक हमने ये थर्ड क्वेश्चन यहाँ पे ले लिया कि 336 का पहले आप फैक्टर निकाल लो, तो 2 से फैक्टर अगर करें तो कितना आता है टू वन जा, फिर आता है सिक्स और यहाँ पे फिर आता है एट। फिर अगर आप टू से करें तो ये आता है कितना एट और यहाँ पे आता है फोर, और अगेन आप टू से अगर करो तो यहाँ पे आता है फोर्टी टू, फिर टू से करेंगे तो आता है ट्वेंटी वन, और फिर आप थ्री से करने लग जाते हो, थ्री से आता है सेवन, सेवन से आता है वन, तो थ्री थ्री सिक्स को आप क्या लिख सकते हो, टू पे पावर कितना, एक दो तीन चार, चार हमने लिख दिया, इंटू थ्री इंटू सेवन, ठीक है, ये बात आ गई। अब हमको क्या बोलता है कि 54 का भी करके बताओ, तो 54 का पहले आप टू से करते हो, यहाँ आता है 27, टू से करते हैं यहाँ पे, यहाँ पे आ जाता है, अच्छा यहाँ पे थ्री से करना होगा तो यहाँ पे आता है नाइन, यहाँ पे फिर थ्री से आपने किया, यहाँ पे फिर आता है थ्री, यहाँ पे थ्री, यहाँ पे वन। तो आप यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, 54 is equal to two into three पे पावर थ्री हो गया। अब एलसीएम की बारी, एलसीएम में आपको क्या करना है कि क्या कोई कॉमन है, टू भी कॉमन है, थ्री भी कॉमन है, लेकिन आपको कौन सा लेना है। अच्छा पहले हम लोग एचसीएफ निकाल रहे हैं, तो सॉरी यहाँ पे एचसीएफ लिख देते हैं, चलो कट करके H C F is equal to कितना हो जाएगा, तो मिनिमम पावर देखना, जो कॉमन है उसका मिनिमम पावर, तो टू पे पावर वन, थ्री पे पावर वन, बस यही आंसर है, ये आता है सिक्स। तो एलसीएम कितना हो जाएगा, आपको यहाँ पे एलसीएम में क्या करना है कि जो कॉमन है ना उसका मैक्सिमम पावर ले लेना है। ये सब ध्यान रखना है बेटा आपको कि, कि एचसीएफ में क्या करना है, आपको मिनिमम पावर लेना है जो कॉमन आया था, और एचसीएफ में क्या करना है कि मैक्सिमम पावर लेना है। तो कैसे हमने ले लिया, हमने ले लिया टू पे पावर फोर, हमने यहाँ पे ले लिया कि थ्री पे कितना था, थ्री पे पावर यहाँ पे थ्री आया था, सॉरी, तो यहाँ पे आप थ्री भी ले लो। हाँ, तो हमने क्या लिखा है कि टू पे पावर फोर और यहाँ पे आ गया थ्री पे पावर थ्री, और कुछ छूट गया क्या, हाँ ये छूट रहा है सेवन, तो आपने सेवन के बदले भी लिख दिया। सो ये आपका क्या आ रहा है, तो टू टू जा फोर, टू जा एट, टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन और यहाँ पे ट्वेंटी सेवन और यहाँ पे आ गया सेवन। अब आपको क्या करना है, वेरीफाई करना है। तो वेरीफाई अगर आपको करना है तो आप लिखेंगे H C F into L C M is equal to क्या होता है, ए इंटू बी, और एच सी एफ कितना आया था सिक्स, एल सी एम कितना आया था sixteen into twenty seven into seven, और ये है आपका three three six into fifty four. अब यहाँ पे क्या कीजिएगा, देखिए ट्वेंटी सेवन थ्री जा, यहाँ से थ्री थ्री लिख देना, यहाँ पे थ्री इंटू टू लिख देना, तो ये आता है फिफ्टी फोर, और यहाँ पे फिर से आप अगर सॉल्व करोगे तो ये इतना आ जाएगा जो कि हमारा इसके बराबर आ जाएगा। अगर आपको इसमें दिक्कत होती है कि लाइक किसको किधर करूँ, तो आप सबको मल्टीप्लाई करके देख लो सिंपली। तो यहाँ पे फिर से आपको दिखाई देगा कि एलसीएम आ, ऐसे ले लेना कि राइट सो आप यहाँ पे बोलते हो कि L H S is equal to क्या हो जाता है? आर एच एस ठीक है? सो इस तरीके से हमने क्या किया? वेरीफाई भी कर लिया। क्वेश्चन नंबर टू यहाँ पे ओवर अब देखते हैं question number three next question हम लोग को बोलता है कि find LCM and HCF of the following integer by applying the prime factorization method तो ओके तो हमने पहले क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व कर रहे हैं यहाँ पे तो 12 का फैक्टर क्या क्या आता है? टू फिर टू से आता है थ्री थ्री से आता है वन ट्वेल्व का हो गया फिफ्टीन का भी हम लोग निकाल लेते हैं, ये आता है थ्री थ्री से आता है फाइव फाइव से आता है फिर से वन ट्वेंटी वन के लिए आपने देखा कि ये आता है थ्री यहाँ आता है सेवन फिर सेवन से आता है वन। अब आप इसको क्या करोगे, ट्वेल्व इज इक्वल टू लिख दोगे two into two into three और फिफ्टीन के लिए आप क्या लिखेंगे कि थ्री इंटू फाइव और यहाँ पे लिखेंगे आप ट्वेंटी वन के लिए थ्री इंटू सेवन। अब देखो यहाँ पे कॉमन क्या क्या है, कॉमन ये है तीनों में, तो जो कॉमन होता है उसको हम क्या बोलते हैं, एच सी एफ यहाँ पे आ जाता है, ये आता है थ्री और एलसीएम में क्या आ गया, जो आपका कॉमन आया उसको तो आप एक बार लिखें ही, और साथ में क्या लिख दें जो अनकॉमन है, मतलब two into two into five into seven. तो यहाँ पे जो भी आएगा फाइव टू या टेन, टेन टू या ट्वेंटी, ट्वेंटी टू या ट्वेंटी थ्री या सिक्सटी और सेवन सिक्स या फोर्टी, फोर ट्वेंटी। ओके, तो एलसीएम और एचसीएफ हमने दोनों तरीके दोनों निकाल लिया यहाँ पे, कौन सा मेथड से, प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से। सिमिलरली आप क्वेश्चन नंबर टू भी कर लेंगे, क्वेश्चन नंबर थ्री भी कर लेंगे। सो ये आसान है, मैं इसको सॉल्व नहीं कर रहा हूँ। सो क्वेश्चन नंबर थ्री यहाँ पे कंप्लीट होता है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। अब हमारे पास question number four, given that HCF of this two number is nine, find LCM of again the same number. तो आपको पता है कि एलसीएम, हमने ये चीज प्रूव भी किया था पिछले क्वेश्चंस में कि LCM into HCF is equal to होता है ए इंटू बी, ए और बी है नंबर्स, तो नंबर्स यहाँ पे हमारे पास हैं three zero six into six fifty seven और एलसीएम हमें नहीं पता तो एलसीएम यहाँ पे लिख देता हूँ, और एचसीएफ हमें पता है कि नाइन है, तो एलसीएम कितना हो जाएगा, एलसीएम इज इक्वल टू हो जाएगा three zero six into six fifty seven divided by nine, nine से ये कट होता है, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन और आ गया थ्री, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, तो final answer is thirty four into six fifty seven, जो कि हमारा क्या आने वाला है, एलसीएम। तो आप इसको कैलकुलेट कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर भी यहाँ पे कंप्लीट होता है। अब है हमारे पास question number five. Question number five बोलता है कि चेक वेदर सिक्स पे power n can end with the digit zero for any natural number n. तो देखो सिक्स पे पावर एन है तो क्या हम इसको लिख सकते हैं टू इंटू थ्री पे पावर एन, मतलब हम इसको लिख सकते हैं टू पे पावर एन भी और थ्री पे पावर एन। अब आपको पता है कि अगर आपको लास्ट में जीरो लाना है तो पक्का यहाँ पे कहीं पे क्या होना चाहिए, या तो जीरो वाला टर्म होना चाहिए या तो फाइव का मल्टीपल होना चाहिए। हम यहाँ लिखेंगे कि सिंस, ओके, सो लास्ट में जीरो हो ही नहीं सकता, क्यों? क्योंकि यहाँ पे कहीं पे फाइव नहीं आया है। सो अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स। क्वेश्चन हम लोग को बोला हुआ है कि explain why seven into eleven into thirteen plus thirteen and this, ये भी एक नंबर है, आर कंपोजिट नंबर्स। तो पहली बात मैं इसकी करता हूं कि seven into eleven into thirteen plus thirteen composite number क्यों है? आपको पता है ये एक टर्म है और ये एक टर्म है, प्लस या माइनस से सेपरेट किया हुआ हम क्या समझते हैं, एक टर्म होता है। तो थर्टीन यहाँ से अगर मैंने कॉमन ले लिया तो यहाँ पर आता है seven into eleven plus one और आपको पता है कि 13 इंटू समथिंग यहाँ पे है, मतलब 77 और एक 78 आ जाता है, मतलब ये जो नंबर है ये क्या है, किसी का फैक्टर है। किसका फैक्टर है, 13 का भी फैक्टर है, 78 का भी फैक्टर है। तो ये नंबर क्या होगा, सो द नंबर, कौन सा number, seven into eleven into thirteen plus thirteen is a factor of, factor of 13 and 78. So this is, this is not a prime number and it is a composite number. अगर ये प्राइम नंबर नहीं है तो आपको पता है ये कंपोजिट नंबर है, है ना। 1 को छोड़ के 1 ना तो प्राइम होता है ना तो कंपोजिट होता है, लेकिन बाकी सारे नंबर्स में हम बोल सकते हैं कि अगर ये प्राइम नहीं है तो ये क्या है, कंपोजिट है। सिमिलरली ये सेकंड वाली बात भी मैं देखता हूं कि यहाँ पे क्या दिया हुआ है कि seven into six into five into four into three into two into one plus five. यहाँ पे भी आप क्या कर सकते हो, 5 कॉमन ले सकते हो, सेवन इंटू सिक्स यहाँ पे into seven into six into four into three into two into one plus one, जो भी नंबर आता होगा आपको पता है कि ये number, this number is factor of 5 also, so it is a composite number. Composite number. Composite number में क्या होता है कि दो से ज्यादा फैक्टर होते हैं। दो से ज्यादा कौन-कौन फैक्टर हो सकते हैं, ये जो कैलकुलेशन है नंबर का, ये अपना खुद का फैक्टर है, 1 का फैक्टर है और 5 का भी आ गया, और आप यहाँ पे क्या देखते हैं ना तो ये दूसरा नंबर भी आ जाता, तो क्या हो जाएगा ये, ये एक कंपोजिट नंबर है। क्वेश्चन नंबर 6 यहाँ पे ओवर। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 7। अब हमारे पास जो आखिरी क्वेश्चन है ये बोलता है कि सेवेंथ क्वेश्चन बोलता है कि there is a circular path around a sports field. Circular path होगा इस तरीके से अराउंड अ स्पोर्ट्स फील्ड, और सेम पॉइंट से ना दो लोगों ने क्या किया है कि यहाँ पे Sonia take 18 minute to drive one round. Sonia ने कितना लगाता है, 18 मिनट लगता है उसको पूरा कंप्लीट करने में सर्कल। और एक है कि रवि, रवि को कितना लगता है, 12 मिनट लगते हैं for the same. Suppose they start at the same point and at the same time, uh, and go in same direction. चलो तीन तीन चीजें बोला हुआ है कि एक ही जगह से एक ही समय पे और, uh, दोनों अगर स्टार्ट होते हैं तो बोलता है कि कितने देर के बाद वो आपस में क्या होंगे, मिलेंगे। तो आपस में मिलेंगे मतलब क्या हो गया कि देयर, uh, लोएस्ट कॉमन मल्टीपल होना चाहिए यहाँ पे। तो लोएस्ट कॉमन मल्टीपल मतलब हो गया एलसीएम। तो 18 और 12 का आपको क्या करना पड़ेगा, एलसीएम निकालना पड़ेगा। तो चलो 18 और 12 का एलसीएम कैसे निकालते हैं, तो 18 का आपको पता है फैक्टर कितना होता है, 2 से आता है 9, 3 से आता है 3, 3 से आता है 1। सो आपने 18 के बदले लिख दिया यहाँ पे कि 2 इंटू थ्री का स्क्वायर, 2 इंटू थ्री का स्क्वायर। और 12 के लिए भी लिख लेते हैं, 12 के लिए क्या आता है, 2, 2 से आता है 6, फिर 2 से आता है 3, 3 से आता है 1।
सो आपने 12 के लिए लिख दिया टू का square into three. So LCM कैसे मिलता है? एलसीएम में आप क्या करते हो, जो कॉमन बा, बात होती है उसका मैक्सिमम पावर लेते हैं ना, तो आपका आ गया टू पे पावर टू इंटू थ्री पे power two, answer is two two जा फोर और यहाँ पे nine, answer is thirty six minute के बाद वो क्या करेंगे, आपस में मीट करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर सेवन यहाँ पे कंप्लीट होता है और इसी के साथ ये एक्सरसाइज भी हमारा यहाँ पे कंप्लीट होता है। आई होप आपको समझ में आया होगा। Thank you.